है आपका आपके अपने YouTube channel Gyaan plus पर। Time and work यानी कि समय कार्य की एक और वीडियो के साथ हम आपके सामने हाजिर हैं। कुछ इसमें से महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। यहाँ चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो चलिए देखते हैं क्या है प्रश्न आपकी स्क्रीन पे। पहला प्रश्न आ रहा है, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। कह रहा है कि 45 पुरुष या 60 लड़के एक कार्य को 20 दिनों में पूरा करते हैं। तो कह रहा है 45 पुरुष 45 मेन और 60 बॉयज़ किसी कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? कह रहा है कि 20 दिनों में पूरा कर सकते हैं। अब अगर मैन को आप बॉयज़ में कन्वर्ट करिए या बॉयज़ को मैन में कन्वर्ट कर लीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। जी हाँ, अगर आप यहाँ पे देखते हैं कि 15 अगर मैन को आप ले लिया जाए और 20 बॉय को ले लिया जाए तो दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे, यानी कि पंद्रह तीन पैंतालीस और बीस तीन साठ, दोनों में तीन से गुणा करिएगा तो आ जाएगा बराबर। तो इस प्रकार से 15 मैन के बराबर कितने हैं, 20 बॉयज हैं। ठीक है, इस चीज़ को आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। 15 मैन बराबर 20 बॉयज हैं यहाँ पे। अब कह रहा है कि 15 पुरुष तथा 20 लड़के उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, यही तो कह रहा है। तो 15 पुरुष बराबर कितना है, 20 लड़के। ठीक है, तो सवाल आपसे पूछा है कि उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, यही आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो देखिए ये है साठ पुरुष साठ लड़के जब किसी कार्य को 20 दिन में पूरा करते हैं तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि 20 बॉयज ये हो गए और 15 मैन बराबर 20 बॉयज, यानी कि 20 प्लस 20 बराबर 40 बॉय इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, यही आपसे उत्तर पूछ रहा है। तो देखिए सिंपल सा बात है, आप यहाँ पे गुणा कर दीजिए, 20 दुनाई 40 और दो तीसहिया, यानी कि आपका उत्तर क्या हो जाएगा कि उसी कार्य को जो है 40 लड़के या 15 आदमी या 20 लड़के मिलके 30 दिन में करेंगे, 30 डेज आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया। कह रहा है कि 45 आदमी और 60 लड़के किसी कार्य को 20 दिन में करते हैं, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि 15 आदमियों बराबर 20 लड़के, या कह दीजिए कि 3 आदमियों बराबर 4 लड़के, दोनों बराबर हैं। ठीक है, चाहे आप यहाँ पे 8 लड़कों को लगा दीजिए, चाहे 4 लड़कों और 3 आदमियों को लगा दीजिए, बात सेम हो जाएगी। तो यहीं पे हमने ये पूछा है कि 15 आदमियों और 20 लड़कों को मिला दिया जाए, तो हमने आदमियों को जगह 20 लड़कों को लगा दिया और 40 टोटल हो गया हमारा। अब कह रहा है कि 60 लड़के किसी कार को एक सौ कह रहा है कि साठ लड़के किसी कार्य को बीस दिन में करते थे तो चालीस लड़के उसी कार्य को तीस दिनों में करेंगे। बस यही तो आपका उत्तर है, यही तो आपसे सवाल पूछ रहा है। बस आपको कुछ नहीं करना है, जो पूछ रहा है इसी को तो आपको उत्तर देना है। आपने क्या किया, उत्तर दे दिया है इनका। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, इसी स्टेप में एक कदम और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, उसको आप देख लीजिए। अगला सवाल कह रहा है, किसी कैंटीन में, किसी कैंटीन को सात दिन के लिए छप्पन किलोग्राम चावल की आवश्यकता होती है। कह रहा है कोई कैंटीन है जिसमें कि सात दिनों के लिए छप्पन, कितने भी लोग हों उससे मतलब नहीं, कह रहा है कि सात दिनों में छप्पन केजी की आवश्यकता होती है, ठीक है। सेवन डेज में फिफ्टी सिक्स के जी आवश्यकता है, तो एक दिन में कितना हो जाएगा, वन डे में फिफ्टी सिक्स बाई सेवन, यानी कि आठ के जी पर डे कैंटीन में आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। अब कितने लोग हैं उससे मतलब नहीं है आपको। चावल की आवश्यकता है, उसे अप्रैल और मई के माह में कुल कितने ग्राम किलोग्राम चावल की आवश्यकता होगी। आपका अप्रैल कितने दिन का होता है, तीस दिन का। मई कितने दिन का होता है, इकतीस दिन का। टोटल इकसठ दिन में आठ का आप गुणा करिएगा तो आठ छंग अड़तालीस, यानी कि उसे चार सौ अट्ठासी किलोग्राम की आवश्यकता पड़ेगी कुल मिला के इन अप्रैल और मई के महीने में। बहुत सरल सवाल था, आपको देखने में कठिन है लेकिन बहुत सरल सवाल था। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, सवाल को समझिएगा तो आपका उत्तर आ जाएगा। कह रहा है कि दो पुरुष अथवा तीन महिलाएँ एक कार्य को छियानवे दिन छियानवे दिनों में पूरा कर सकते हैं। कह रहा है कि टू मैन और थ्री वुमेन किसी कार्य को 96 डेज में क्या कर सकती हैं, कर सकती हैं। तो कह रहा है कि छः पुरुष तथा सात महिलाएँ जो है इस कार्य को कितने दिन में कर सकती हैं। तो आपको क्या करना है, पुरुष को महिलाओं में बदल लेना है। कह रहा है कि छः मैन और सात वुमेन। अब छः मैन को आप व्यक्त करिएगा तो देखिए दो मैन बराबर तीन वुमेन, तो इसको करिएगा तो दो तीन छः, तीन तिकाई नौ, यानी कि नौ वुमेन प्लस सात वुमेन, ठीक है। कह रहा है कि उसी कार्य को कितने दिनों में कर सकती हैं, यही तो आपसे सवाल पूछ रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए कह रहा है कि छियानबे दिन में तीन महिलाएँ किसी कार्य को छियानवे दिन में कर सकती हैं, तो ये कितना है, नौ सात सोलह महिलाएँ कितने दिन में कर सकती हैं, सोलह छक्का छियानवे छत्रिक अठारह दिनों में सोलह महिलाएँ इस कार्य को कर सकती हैं, यानी कि ए आपका सही आंसर होगा। कितना सरल सवाल था आपके लिए। हम फिर से बता दें कि इस प्रकार से आपको सवाल को सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ रहा है, कह रहा है कि एक हॉस्टल में 800 व्यक्तियों के लिए 2 किलोग्राम चावल 24 दिनों के लिए है। ठीक है, यही तो कह रहा है आपसे कि 800 व्यक्तियों के लिए, 800 व्यक्तियों के लिए 2 किलोग्राम चावल 24 दिन के लिए है। ठीक है, यही सवाल आपसे कह रहा है। फिर आपसे कह रहा है आगे कि डेढ़ किलोग्राम व्यक्ति प्रति व्यक्ति के अनुसार 20 दिनों के लिए वह सामग्री कितने व्यक्ति के लिए पर्याप्त होगी। कह रहा वन पॉइंट फाइव इंटू बीस दिनों के लिए, क्या कह रहा है, 20 दिनों के लिए कितने व्यक्तियों के लिए पर्याप्त होगी। अब यहाँ पे व्यक्तियों की संख्या नहीं, आप इसको चाहें तो यहाँ पे भी लिख सकते हैं, वहाँ पे भी लिख सकते हैं, आप अपने सुटेबिलिटी के हिसाब से लिख सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ से भी आपको काटना है, यहाँ से भी आपको काटना ही है। तो यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो हम काट दिए, दो से दो काट दिए, ठीक है, पंद्रह, यहाँ पे अगर यहाँ पे दशमलव लगा है तो दशमलव हम काट के यहाँ पे जीरो बढ़ा दें तो पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कि सोलह हो जाएगा ये, ठीक है। अब सोलह अट्ठे कितना होता है, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस होता है, यानी कि 1280 आदमियों के लिए डेढ़ किलोग्राम का वो चावल पर्याप्त होगा। तो 1280 यानी कि ए ऑप्शन आपका सही होगा। इसी प्रकार से इन सवालों को करना है। एक साइड का पक्ष आपको ऊपर लिख लेना है, दूसरे साइड का नीचे या साइड में लिख के जितना हो काट दीजिए, जितना बचेगा वही आपका उत्तर होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार के कुछ और सवाल हम देखेंगे तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी और आसानी से आप इन सवालों को कर सकेंगे। चलिए अगला सवाल फिर से आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। कह रहा है कि 18 आदमी अथवा 36 लड़के 6 घंटे प्रतिदिन काम करके एक खेत को 24 दिन में जोत सकते हैं। कह रहा है 18 आदमी, ठीक है, या 36 लड़के, तो इसको 18 दुनाई 36 आप इसको लड़कों में ही बटन बदल लीजिए तो एक मैन बराबर टू बॉयज, ठीक है, टू बॉय, तो ये कर दीजिएगा 18 दुनाई, यहाँ पे कितना है 36 लड़के हैं, ठीक है, तो 36 लड़के हैं, ठीक है, हमने तो कह रहा है कि 36 लड़के किसी कार्य को छः घंटे काम करते हैं और एक खेत को 24 दिन में जोतते हैं। ये देखिए, अब आगे पूछ रहे चौबीस आदमी, देखिए एक आदमी बराबर कितना होता है, दो लड़का, चौबीस आदमी तथा चौबीस लड़के, यानी कि चौबीस दुनाई अड़तालीस आदमियों बराबर लड़के हो गए और चौबीस पहले से, यानी कि बहत्तर लड़के। ठीक है, फिर ये चाहे आप हम नीचे लिख देते हैं, आप बगल में भी लिख सकते हैं। कह रहा है कि बहत्तर लड़के नौ घंटे प्रतिदिन काम करके उस खेत को कितने दिनों में जोत सकते हैं। आपका सवाल यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। बारह तीन छत्तीस हो जाएगा, बारह छंग बहत्तर हो जाएगा, छः से छः कट जाएगा, तीन तिकाई नौ, तीन अठे चौबीस, यानी कि आठ दिनों में वो बच्चे जो है इस खेत को क्या प्रकार पाएंगे जोतने। बस आपको कुछ नहीं करना है, लिख लेना है और काट देना है, जो कटेगा जो बचेगा वही आपका उत्तर आ जाएगा। इस प्रकार के सवाल बहुत ज़्यादा अभ्यर्थी कंफ्यूज रहते हैं इस प्रकार के सवालों को, जबकि सबसे सरल सवाल तो हमको यही लगता है कि सबसे सरल सवाल में अभ्यर्थी इतने कंफ्यूज क्यों रहते हैं। या तो ये तो टीचर की कमी है, या तो अभ्यर्थी उसको ठीक से समझते नहीं है, क्योंकि उनको दिमाग में उनके बैठ चुका है कि ये बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, उनके दिमाग में हवा बैठ चुका है, इसलिए वो नहीं कर पाते हैं। लेकिन सवाल में कुछ नहीं है वास्तव में। चलिए एक और सवाल की ओर बढ़ते हैं। यदि दस व्यक्ति किसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं, दस व्यक्ति किसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं, फिर कह रहा है तो दोगुनी क्षमता वाले व्यक्ति बी वाले बीस व्यक्ति उस कार्य को कितने दिन में कर सकते हैं। यही आपसे पूछ रहा है कि दस व्यक्ति जो है किसी कार्य को बीस दिन में कर सकते हैं, तो दोगुनी क्षमता का क्या मतलब है। दोगुनी क्षमता का मतलब यहाँ पे देखिए, दो गुना तो यानी कि दस के दुनाई बीस हो जाएगा, ठीक है, दोगुनी क्षमता बीस हो जाएगी। और क्या भैया दस में दो से अब आपसे कह दिया जाए कि ए बी से आपसे दुगना मोटा है, या हम कहते हैं कि हमारे पास आपसे दुगना पैसा है, तो भैया हमारे पास जितना है उससे जो आप दो का गुणा कर देंगे तो आप आ जाएगा। तो भैया दस, दस व्यक्ति हैं, उनकी दुगनी क्षमता यानी कि बीस व्यक्तियों के बराबर, ठीक है, बीस व्यक्ति उस काम को करते हैं, ठीक है, ये कह रहा है कि बीस व्यक्ति उस काम को पूरा करते हैं, बीस व्यक्ति इस काम को पूरा करते हैं, ठीक है, उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे, तो ठीक है, तो ये क्या, क्या हो जाएगा आपका, देखिए उत्तर। अब बीस दुनाई ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखिए ध्यान से आप देखिएगा कि बीस दोगुनी क्षमता वाले बीस व्यक्ति उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। तो भैया एक चीज़ आप यहाँ पे देखिएगा कि 10 व्यक्ति 20 दिन में कार्य कर सकते हैं, तो दोगुनी क्षमता वाले व्यक्ति उस दिन को कितने दिनों में कार्य करेंगे। तो ये देखिए 20 दुनाई 40, दोगुनी क्षमता का मतलब दो हो गया, तो देखिए 10 यहाँ पे दोगुनी क्षमता आप बीस मत लिखिए, टू दोगुनी क्षमता आप डायरेक्ट लिख दीजिए, बस आपका उत्तर हो जाएगा। बीस दुनाई चालीस, अब इसको काटिएगा, बीस दुनाई चालीस, दो पंचे दस, पाँच दिन में फाइव डे आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। जी हाँ, फाइव डे आपका उत्तर आ रहा है, जी हाँ आ रहा है, ठीक है। दुगनी क्षमता आप दो लिख दीजिए, उसको दुगना मत करिए, छोड़ दीजिए उसको, वो आप दुगनी क्षमता जो बोल रहा है वही आप यहाँ पे कर दीजिए, और जितने व्यक्ति बोल रहा है वो कर दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, उसको देखिए। अगला सवाल क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पे, यहाँ पे देखिए आने जा रहा है। अगला सवाल क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 20 आदमी एक काम को 18 दिन में कर सकते हैं, ठीक है। कह रहा है कि 20 आदमी एक काम को 18 दिन में कर सकते हैं, 18 दिन में कर सकते हैं। उन्होंने 3 दिन मिलकर काम किया, उसके बाद 5 आदमी उनके साथ शामिल हो और हो गए। देखिए कह रहा है कि 20 आदमी 18 दिन में काम कर सकते हैं, यानी कि ये 360 काम करेंगे, ठीक है। लेकिन ये कह रहा है कि 3 दिन मिलकर काम किए, यानी कि 20 आदमी जो है 3 दिन मिलकर काम किए, यानी कि 60 काम इन्होंने पूरा। उसके बाद कह रहा है कि और आदमी आ गए, तो और आदमी कितना बचा आपका, 300 काम बचा। पहले 360 था, 60 ये काम कर चुके हैं, तो 300 काम बचा है आपका। तो क्या पूछ रहा है कि 5 व्यक्ति और शामिल हो गए। पहले आपके पास कितना 20 व्यक्ति थे, आप कितना हो गए, 25 व्यक्ति हो गए, यानी कि 25 व्यक्ति अब इस 300 को काम करें, करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। तो क्या पूछ रहा है कि कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, भैया 12 दिनों में पूरा हो जाएगा। देखिए समझिए फिर से, कह रहा है कि 20 व्यक्ति किसी कार्य को 18 दिन में करते हैं, हमने कर दिया 20 व्यक्ति 18 दिन में कोई काम करेंगे तो वो तीन सौ साठ काम हो जाएगा, यानी कि पूरा काम ही 100% हो जाएगा। लेकिन इसने कहा कि जो ये 20 व्यक्ति हैं वो केवल 3 ही दिन काम करते हैं, यानी कि 60 काम कर लेते हैं। फिर कह रहा है कि जितना बचा आपके पास 300 काम अभी बचा है और उसको 5 व्यक्ति और मिलके करते हैं, यानी कि 25 व्यक्ति मिलके करते हैं, टोटल आपका काम 12 दिनों में समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो यही तो आपका उत्तर था। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं हम। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे और आ रहा है, देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है आपके सामने, कह रहा है कि एक व्यक्ति ए यदि पाँच व्यक्ति, यहाँ पे कह रहे यदि पाँच व्यक्ति मिलकर पाँच घंटे में पाँच चटाइयाँ बना लेते हैं। कह रहा है कि पाँच व्यक्ति मिलकर पाँच घंटे में कितना काम करते हैं, पाँच काम करते हैं, ये पाँच चटाइयाँ बनाते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो काम होगा वो नीचे आएगा, ठीक है।
तो 10 व्यक्ति 10 घंटे में कितनी चटाइयाँ बना लेंगे? 10 व्यक्ति 10 घंटे में कितनी चटाइयाँ बना लेंगे? ठीक है, यही तो आपसे पूछ रहा है। तो ये आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। पहले हम काट लेते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, यानी कि चार पंचे बीस चटाइयाँ जो हैं वो मिल के बना लेंगे। ठीक है, हाँ तो आपसे पूछा है कि वो कितनी चटाइयाँ मिला के बना लेंगे, तो बीस चटाइयाँ। ठीक है, ये आपका उत्तर हो गया। चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक और प्रश्न यहाँ पे हम देखते हैं। कह रहा है कि एक व्यक्ति एक कार को डेढ़ सौ दिनों में पूरा कर लेता है। कह रहा है कि एक व्यक्ति एक कार को डेढ़ सौ दिनों में पूरा कर लेता है, उसमें वह दो सौ व्यक्ति नियुक्त करता है। ठीक है, डेढ़ सौ दिनों में काम करने का वो ठेका लेता है, ले, उसमें दो सौ आदमी वो नियुक्त करता है। फिर कह रहा है कि पचास दिनों में केवल एक चौथाई काम पूरा हुआ। देखिए दो सौ व्यक्ति इसने नियुक्त किया, ठीक है, और कह रहा है कि पचास दिनों में जो काम था वो केवल एक चौथाई पूरा हुआ। यही तो सवाल कर कह रहा है कि डेढ़ सौ दिन में काम करने का ठेका लिया और दो सौ व्यक्तियों को लगाया, लेकिन पचास दिन बाद वो देखता है कि काम सिर्फ एक चौथाई हुआ है। ये आपका हो गया। फिर आगे सवाल क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िए। तदनुसार वह पूरा कार्य करने के लिए कितने व्यक्तियों की नियुक्ति करे। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे 200 व्यक्ति पहले थे तो 200 प्लस कितने आदमियों को लगाए, एक्स। ठीक है, और कितना दिन बचा है इनके पास, 100 दिन बचा है। और काम इनके पास कितना बचा है, तीन बटा चार बचा है। ध्यान दीजिएगा, यही सवाल आपसे कह रहा है। बस अब आपका उत्तर आ चुका है लगभग। देखिए ये चार से चार कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये इधर हो जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा, दो सौ गुणे पचास गुणे तीन बराबर दो सौ प्लस एक्स गुणे सौ। जो गुणे में है वही कटेगा, प्लस वाला नहीं कटेगा, तो सौ दुनाई दो सौ, ठीक है। तो दो त्याई छः पंचे तीन सौ ये हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, दो सौ प्लस एक्स हो जाएगा। एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ माइनस दो सौ बराबर सौ व्यक्ति, एक्स बराबर सौ, यानी कि वो कि सौ और आदमियों को जब लगा लेगा सौ मेन, सौ आदमियों को जो वो लगा लेगा तो उसका जो काम है डेढ़ सौ दिनों में पूरा हो जाएगा। यदि वो सौ आदमियों को नहीं लगाएगा तो उसका काम डेढ़ और अधिक समय लेगा। ठीक है, ये आपका उत्तर हो गया। उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। बहुत कठिन सवाल नहीं था, इस चीज़ को आपको समझना है। यहाँ पे बहुत ही आसान सा सवाल था। तो ये रहे आपके लिए वीडियो। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में इसी का एक और पार्ट लेकर, जिससे कि आपको और अधिक जो और कठिन प्रश्न होंगे उनको आपको करने में कैसे आसानी मिलेगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में इसी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।